यूट्यूब वहलो लट्टी अनूं काजल सिमरन उत्तरा टंडन प्रिति गिल एक बार बताना कौन है ये लड़की प्रिति वाद्वा ठीक है टॉपर ठीक है बहुत अच्छा उन्होंने एक्जाम दिया था अलो गुड मॉर्निंग सुल्ताना काजल ठीक है तो हम क्या डिसक्स कर रहे थे हां जी तो आपको अपला चल गया होगा नहां क्यों ना टेस्ट नूं बेटा कंबाइन विस दिस नीरिस होता क्या हो गया बेटा क्यों ना टेस्ट नों कंबाइन ऐसा अच्छा ही है या शी स्कूर 158 बेटा कि सबी थे बेटा वन ये वाले भी थे त्री ये वाले भी थे ओल्ड स्टूडेंट्स भी थे हमारे ठीक है शिवम सेटी गुड मॉर्निंग बेटा आपने अच्छा टेस्ट दिया था कल ठीक है तो अभी आप यह जो बीस नमबर चे आपको बोले थे कोई बात नहीं गुर्विंदर विद्धी बेटा एक दो चार नमबर चलते हैं वह आगे से और मेनद करो और ट्राइटू गैट अट लीस्ट वन ट्वंटी दोस्व में से ठीक है ओके कोई बात नहीं यहां पर मत डि आप इसका स्किये आप सब नंबर के पीछे बड़े थे किसी निकल कॉस्टन ही डिसकस की ठीक है जितना टाइम आप यह चीज लगाने करते हो सर मेरे 40 पर संथे मेरे 30 पर संथा मेरे 50 पर संथ रैधर रहुशुद डिसकस्टी पाकी 50 पर संथ या बाकी 60 पर संथ गलत क्यू बट डिस इस गुड़ स्कोर अंडर से उपर जितने भी स्कोर है वह अच्छे स्कोर थे बेटा ठीक है बट यह मतलब नहीं कि भई मैं आराम से बैठ जूँ अगे मेरे को मेनत करने की जूरुत नहीं है यस कोई बात नहीं वेटा आज अभी गलती कर लोगे कोई इशू नहीं है पेपर असली में कोई गलती नहीं करनी तभी मैं बोलता हूं कि जितनी मेनत करोगे जितनी स्ट्रेटेजी बनानी है जितनी टाइम मैनेश्मेंट करनी यहीं पर कर लो मेरे साथ कर लो ठीक है जो गलत यहांबर उसके बाद टीक यहां पर गलत नंबर आ जाते हैं यहां पर नीचे नंबर आजाते को इशू नहीं धी थी presents बट से सीक्के आगे चलना थीक है ना येश but deep AT दोनों different खोते हैं और latent fusion में बहुत होते हैं ठीक है दोनों की numerical magnitude क्यों okay चलो veryığın congratulations to all the जो बच्चों ने जुन्होंने क्वालिफाई किया एक्जाम ठीक है बट आगे से आपने सब का कुरुकि मैंने इतना लीवे दी होती है इतने मैंने सासान क्वेश्चन डाले होते हैं ठीक है ना जोती का अभी टेंशन मतलो बेटा मेरे साब से तो 50% वाला पास है बस ठी है ठीक है बट अभी टेंशन मतलो जिनके कम भी आये हैं वह अगले टेस्ट में और इंप्रूब कर सकते हैं ठीक है ओके कोई बात नहीं बेटा यह मार्क्स आपको हमें देखना है आपका स्टेटिस्टिक्स स्टेटिस्टिक्स मतलब आपके पहले नीचे लेवल पे थे स्केल में ठीक है ना बस हमें वही चाहिए कि हम जितना पड़ा रहे हैं जितना आपको करवा रहे हैं आप उसको अच्छे से रिवाइज कर रहे हो रेगुलर्ली और नेक्स टाइम और बैटर आपका अच्छा रिजल्ट आ रहा है आपने मेनत किया है हमें दिख जाएगा बेटा अगर आपने मेनत किया तो इस विल शो तभी हम अपनी तरव से अच्छे आपको पूरा अच्छा मदब करवा रहें त्यारी ताकि आपका अच्छा रिजल्ट ठीक है बेटा नेक्स टेक्स्ट जैसे आप्टिक्स खतम होगा और एक और टॉपिक कर लेंगे बाइद आपको बज़ूगा जो आपने यहां पर टीचर्स करवा रहे हैं वह आपके सारे टॉपिक्स रेडी होने चाहिए अगर मैस का कोई होगा मैस का भी अगर आपके टीचर्स हो जाते हैं क्या है डाउट्स पताओ बेटा तब ही मैं कहता हूँ डाउट्स के लिए को सेपरेट इशू नहीं होगा कोई क्लास नहीं होगी आपको डाउट्स पूछने हैं आइधर यू कैन आस्मी राउट नाउट जो आप पेपर पे क्वेश्चन्स लिखके लिया करो ठीक है मेरे को दे दिया करो गुरूप में सुबह यहां पर हम डिसकस कर लिया करें कि जब हम क्लास लेने लगते हैं तो ठीक है टेस्ट वाले बेटा बहुत लंबा हो जाएगा एक तो पूरी क्लास लग जाएगी लेट मी टेक एक दिन मैं ले लूँगा किसी दिन आपका ठीक है नहीं बेटा अंड नमाग से उपर जाहिए मेरे को पाहुल प्रीट वी वांट कि आपकी इंप्रूब्मेंट इस हंडर परसेंट मतलब 50 परसेंट से उपर हो 100 परसेंट बेटा लेटेंट हीट ऑफ्यूजन डिफरेंट होती है और हीट का जो मेंगनीचूर होता वो डिफर ए लिफ्यूजन लेटन ओफीट ऑफ्यूजन है जो वो जो हीट है जब आपको आई से कणवर्ट करना है सॉलिड में बटाइज एट एक्सट्र टेमपरेचर इस रेक्वाइट थी एक्सटा हीट इस नौट निदेट फ्रॉम्ट थे एंवार्मेंट तो आश्रिमा अस्मित हां जी आश्मिता वो लिए तो वह हीट जो हम बात करते हैं उसका नाम है लेटेंट हीट और लेटेंट हीट फ्यूजन की वैल्यू थोड़ी कम होती है एस कंपेर टू लेटेंट हीट ओफ वेपराइजेशन या हीट ओफ यह लगी समझ बेटा तो आप इसको नेट बेचेक कर लेना दोनों की वैल्यू डिफरेंट होएंगी तो इक्वल वैल्यू नहीं होती है ठीक है ना ओके तो यही एक टॉपिक था जो एक वो था जो इसमें प्रॉब्लम थी बैस एक क्वेश्चन में प्रॉब्लम थी 44 बेटा सबको दो दो नंबर एक्स्ट्रा मिले उसके ठीक है यस जो तिका इंग्लीश और हिंदी में ही फाइनल एक्जाम आएगा तब ही मैंने इतना जाला टैंचल ल ठीक है अंडड़ के अंडड़ और और आंसर शीट किसी को चाहिए होएगी तो वह भी माल सकते हो ठीक है तो लास्ट टाइम लास्ट स्टार्ट नाओ ठीक है एवरिबड़ी यूट्यूब स्टार्ट करते हैं अब कि शारे जुड़ जाओ ग्रुप में आप दे सकते हो ठीक है ग्रुप में देदो कि इस क्लास स्टार्ट हो चुकी है ठीक है अज ग्रुप में आप मांग लेना बेटा आई विल ट्राइस टू सेंट ठीक है पाहि कि एकौए तो इसा सबस्क्राइब करता है या डुकत लूकें और धिकर अर्लिग्स के में होशा जामरे आज्र रेक्षा हों सक्ति हैं तो आमने बोला था कि जो चीज़े reflect होती है उसी के कारण उसका color आता है color usually 3 तरह के होते हैं हमने बोला था कौन-कौन से color होते हैं 3 तरह के आ,g और b , red green और blue ठीक है तीन color के हमारे primary colors होते हैं ठीक है यस ठीक है तो तीन कलर हमारे प्राइमरी कलर ही होते हैं दे रिक्वायर और उसी से हमें पड़ा चलता है कि भई बाकी से कंट्री कलर कैसे कैसे बनेंगे ठीक है डन पिटर चलेंगे ओके तो हमने यह लाज ओफ रिफ्लेक्शन भी पढ़ लिए था लास्ट क्लास में अगर आपको याद हो कि जैसे आप जतना इंसीडेट रै आएगी जिस एंगल प्राइगी उसी एंगल से वे रिफ्लेक्ट होएगी उसी एंगल से मतलब यह जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वह एंगल ओफ रिफ्लेक्शन के इक्वल होगा ठीक है जी तो यह भी हम पढ़ के यास सेम प्लेन का मतलब है यह लाइट आगे से जाके बाहर नहीं गेंद बाहर नहीं गिरेगी यह जो गेंद है वो यहां से टकराके उसी एंगल से मुड़ जाएगी ठीक है ना इसको हम बोलते हैं क्या बोलते हैं अंकल आफ इंसिडेंस एंकल आफ रिफ्लेक्शन दे बोथ लाइट इंदी सेम प्लेन हैलो बलजीत को ठीक है यह लाइट इंदी सेम प्लेन मतलब इसी प्लेन में रहेंगे और नहीं पीछे जाएंगे ठीक है ना यहां से टकराके अंदर बाहर नहीं कर जाएगी यह टकराके उसी एंगल से मुड़ जाएगी तो सेम प्लेन में लाइ ठीक है इसको हम बोलते है नॉर्मल नाइन का मतलब होता है नाइंटी डिग्री पे जो इतनी लाइन होती है वो ठीक है जी तो युच के बाद हमने पढ़ा था बाओ संग्हा बाओ वाट डिफरेंट टाइक्स ऑफ रिफलेक्शन हमने दो तरह की पड़ी थे कौन कौन से थे diffuse reflection और specular reflection आज हमने उनका आगे पढ़ना है ठीक है diffuse reflection जब भी होगा हमने पढ़ा था पहले specular reflection पढ़ते है specular जो होता है हमेशा smooth surface पे होगा और smooth surface पे क्या होगा जितने angle से light ray आ रही है है उतने angle से वो reflect हो रही है this is basically known as a laugh reflection ठीक है जी तो angle of incidence is equal to angle of reflection अगर मैं एक एक लाइन के उपर 90 डिगरी ट्रा करूं कि अगर मैं 90 डिगरी ड्रा करता हूं हर एक एंगल पर तो वाट इस गोइंग टॉइपन यहां पर मैं 90 डिगरी कर रहा हूं हर एंगल पर चलो 90 डिगरी ड्रा कर रहा हो हूं हर एंगल पर तो यहां पर angle of incident होगा वह एंकल आफ reflection के equal हो जाएगा ठीक है क्यों क्योंकि ये smooth surface से reflect हो रही है तो हम इसको बोलें कि specular reflection जो diffuse surface reflection है वो rough surface से reflect होई राफ surface मनला उबडखाबड ठीक है जी तो उबडखाबड मतलब जैसे हमारी सडके होती है उबडखाबड ठीक है ना तो क्या होता है कि जब उससे reflect करती है light तो बिखर जाती मतलब spread out हो जाती है क्यों क्योंकि इसका हर एक डिगरी पर angle change हो रहा है तो हम इसको बोलेंगे कि angle of reflection is not equal to angle of sorry angle of reflection जो है in incidence of reflection की होगा equal but हर एक एंगल पर angle change हो रहा है तो हर जगा पे जो है picture की quality अच्छी नहीं आए की चले आगे ठीक है तो आपने यह चीजे देखे यह question आपको question कभी पूछा जा सकता है कि there is a relative difficulty of night driving on a wet asphalt road compared to dry asphalt road इसका क्या मतलब होता है asphalt होता है जो look look नहीं पढ़ती जमीन के उपर हम look डालते हैं ताकि वह सड़क बनी रहे वहां पर तो तो वहां पर अगर हम normal दिनों पर चल रहे हैं है अगर हम normal दिनों पर चल रहे हैं अच्छे सी दिखाई दित्ता में रोड है ना बट किसी दिन अगर बारिश पड़ी हो वहां भी तो बारिश पढ़ने के कारण क्या होता कि एकदम से आखों में चका चौन सी पढ़ती है आपके कि क्या ना वो क्यों पढ़ती है बेटा that is the result of which kind of reflection specular reflection specular reflection क्यों हमने बोला इसको क्यों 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 कि वैसे अगर वहां पर लाज से और युवर्प देखें तो रोड होता है जू घूड मन् tuna होता है नॉर्मल नॉर्मल दिनों में पाठ जोब पाणी कहड़ा हो जाता है और मारे यहां प कै बहुत पाणी खड़ा होता मॉंसून में खास करके तो तो यह बहुजी जो ब्ला स्वाट पे वो सीधा एक पानी की सता जम जाएगी ठीक है और पानी की सता कौन सी होती है स्मूथ होती है तो वहां पे आपके स्पैकुलर रिफ्लेक्शन हो जाएगी स्पैकुलर रिफ्लेक्शन जब होगी तो एक दम से आपको चका चौन देखेगी यह देखो दिख रहा है आपको आपने जहाज देखा कि यह light आ रही है यह आ रहा क्या करते हैं नदी आरिया कोई ऐसे करके जहाज से देख रहे हो स्को को और यह एक दम से देखो यहां पर क्या हो रहा है यहां पर चका चॉंसी जो नहीं लग रही है आपको ठीक है आगे चलते हैं हम एक question और अतावता पीपर में many people have witnessed a person or have a seen a photograph of beautiful nature scenery captured by a photographer who sets up the shot with a calm body of water in the foreground ठीक है तो अगर calm body of water in the background है कैसे अगर इस picture को देखूं जियान से देखूं काम body of water है बिल्कुल पानी के ऊपर कोई चल नहीं रहा है तो पानी एक mirror की तरह कर रहा है तो क्या हो रहा है कि जैसे इसकी photo है उसी की तरह उसका ठीक प्रती बिंब जो reflect reflection है एक मेर्को आ गई हिंधी बोलते बोलते है प्रती बिंब जो उसका है जो उसकी reflection रिफ्लेक्शन है उसकी बिल्कुल साफ तरिक्के से कितनी अच्छी दिखाई दे रही है थीडा बट और दिस अगर इसके उपर हम पत्थर फेक देते हैं एक पत्थर देते हैं तो क्या की क्लारेटी वैसे आएगी विटा क्यों ग्यत इस डिफ्यूजरेफ्लेक्शन ठीक है जब अम पत्थर फेक देगे टो यहां तरंगे उठनी शुरू हो जाएंगी ठीक है वेव उठनी शुरू हो जाएंगी उसके कारण वहां पर डिफ्यूज रिफ्लेक्शन होएंगी अच्छी सी क्लारिटी नहीं आएगी आपके पिच्चर की लगे समझ ठीक है वेटा तो मैं अगर बात कर रहा हूं कि मेरे को यहां पर यहां पर कॉन सी रिफ्लेक्शन के कारण अच्छी फोटोग्राफ राइगी तो दैट इस स्पेकुलर रिफ्लेक्शन ठीक है अगर सपेकुलर रिफ्लेक्शन नीट से ज़्यादा ओ जाए जादा मतलब बहुत जादा अगर आप एकड़म से ब्लाइट को ऊपर करके रखोगे हाई बीम पर काड़ी चलाओगे तो आपके आगे वाले जो ड्रैवर होगा ऑपोजेट से उसकी आखों में टेंपरेरी ब्लाइटनेस आ सकती इतने जाला रोशन आती उसे आख के बंद कर सकता है तो इससे एक्सिडेंट हो सकते हैं ठीक है तो यहां पे है इसका रॉंग यूजज और यहां पे है उसका सही यूजज ठीक है बेटा डन या अपर डिपर डिपर यूज डिपर अट नाइट लिखा उतावने देखा होगा वेहिकल्स के वीचे ठीक है और अभी यह भी समय लग रहा है यहां पे काम बॉड़ी ऑफ व और यह देखो अगर मैं इसको ए मानके चलता हूं और इसको भी मानके चलता हूं तो ए और बी में क्या डिफरेंस है कौन सी रिफ्लेक्शन हो रही है वाने स्पैकुलर वैरी गुड अन सेकेंड इस बीस डिफ्यूज डिफ्यूज क्योंकि यह काम बॉड़ी ऑफ वाटर न आपने अच्छे से पढ़ने है स्पैकुलर यह स्पैकुलर स्पीए ओक्स सफिया तो नाव वी मूव ओन तो अनदर इंपोर्टन टॉपिक दाद इस रियल क्या इमेज होती है और वर्चुवल इमेजिंग क्या होती है यह आपको क्यों क्यों करार हूं बैटा क्योंकि यह स इसकी फोटो अच्छी नहीं आएगी इसमें रिफ्लेक्शन अच्छी नहीं तो मैं क्या बोलों कि बिखरी या बिखरने का क्या मतलब होता है Scattering of light is taking place ठीक है टन आगे चलते हैं और डिजर और वर्चिवल इमेजिंग क्या होती है रियल इमेज मतलब क्या मतलब होता है कि तो अगर एक सच में light ray जो है वो एक object से होके आ रही है और उसका प्रती भीम हम देख रहे हैं एक screen के उपपर एक दिवार के उपर तो हम उसको बोलेंगे real image ठीक है अगर मैंने यहां दिवार में पर्दा लगाया होगा तो उसकी light ray वहां पर कनवर्ज होएगी और वहां पर क्या है प्रती भीम डालेंगी उसका उसको reflected image बनाएगी ठीक है बेटा तो इसको हम बोलेंगे real image real image का मतलब अभी आपको समाच आ जाएगा tension मतलब एक दियान एक मार मैं भी बताता हूं गेटा एक दियान में चीज़ रखो कि यह always inverted image हो की पहली बात inverted image होगी मतलो उल्टी बनेगी अगर मेरे सिधी उंगली ऐसे किया तो picture मेरी में इस तरह से उंगली उल्टी उंगली ठीक है दूसरी बात है कि यह कहां बनती है यह दिवार पर बन सकती है परते पर आ सकती है यह और तीसरी बात जो आपको याद रखनी है सबसे important ठीक है ना यह converge करती है एक light ray से जो कि object से होके आ रही है कैसे अब बस्चों को समय नहीं आ रहा है तो let me show you with an experiment अगर मैं यह मौ mirror रहा plane mirror डाल दो चाहिए अपर ठीक है ना प्रेल मिरा नहीं दूसरा कोई भी mirror रहा कंवेक से कंकेर ठीक है mirror रखा है और इसका शीसे से इसको देख रहा हूं इसका प्रतिविम कहां पड़ेगा वैसे प्रतिविम कहां पड़ेगा इसका दिवार पर पढ़ना चाहिए था पर दिवार मेंने एक white paper भी रख दिया अगर simple white paper रख दिया तो उस पे मेरे को image इसकी दिखाई देगी क्योंकि यह image एक real object से होके आ रही है और इसका जो image है वो दिवार पर पढ़ रही है आप इसकी photo ले सकते हो ठीक है ना मतलब इसको आप दिवार पर दिखा सकते हो ठीक है तो real image कौन सी होती है जिसका एक shadow बनती है या जिसकी एक जो प्रतिवियम बनता है आप उसको परदे पे देख सकते हो जैसे कि आपने देखा होगा जब आप movie देखने जाते हो cinema में तो एक light पुरा room में अंदेरा होता है और सिर्फ एक जगा से light आ रही होती है ठीक है न अच्छे नंबर आणे चाहिए अच्छे नंबर आणे चाहिए आप इतना पड़ते हो बट आगे अच्छे नंबर आने चाहिए शुबम कवेले डिवाद है बैटा अच्छे नंबर लाओ थोनों अच्छे तो इसकी फोटो बनेगी तो इसकी फोटो बनेगी तो इसकी फोटो बनेगी वह अगर यह उपर को है तो यहां पे नीचे को इसकी image बनेगी ठीक है ना done तो हम क्या बोलते हैं यह कौन सी image है यह real image है काउन सी image है यह real image है अब आपको मैं इसका line diagram बनाकर दिखाता हूं जैसे कि अगर मैं देखो यह यहां पे लगा है object है यहां पे गांदर को उसका कर्व किया गया इस तरह से कवर किया गया अविर दिख रखी गे तहीं के अंदर शीशा लगाया चीज इस रखी है रख दी या मैंने पर दा रख दिया है कुछ भी चीज रख दी ठीक है ठीक है पर्दा रख दिया या पेपर भी रख दिया वहां पे तो मैं क्या देख रहा हूं कि जगर मैं यहां पे इसकी फोटो लगा रहा हूं तो फोटो इसकी यहां पे इसकी लाइट आ रही है एक बलब की वह यहां से टिकरा के यहां पे बन रही ह की फोट आरही है और आप उसको स्क्रीन पर ले पा रहे हो तो मैं इसको क्या बोलून Delaser ये बलब था ये वाला बलुप ये वाला बलब ये को त्यांशुक्त है कि अगर मैं यहां निपर क्लिछ समझ औप यहां अमधर क्या पॉसरइब को येस और देखो ये उब्जेक्ट सीधा पड़ा है इसकी इमेज हमारे को उल्टी दिखेगी तो हमेशा जो रियल इमेज होएगी इसकी आपको उससे बड़ी भी दिखाई देती कम भी दिखाई दे सकती है अब हम आगे जाके पड़ें यह फोकस से दूर पड़ा थोड़ा तो इसकी इमेज इनवर्टड बन रही है ठीक है जी क्या होता है फोकस यह भी समझेगी अब आपको रियल इमेज समझ लग गई है अब आपको समझना है कि वर्चुल इमेज क्या है हाँ ठीक होगा ठीक है वेरी गुड गुलचंग तो इमेज विचन बी अब्टेंड ऑन दा स्क्रीन इस नोन आज रियल इमेज तो यहां पे जो भी आपके सिनेमा हाल में आप मूवियां देख रहे हो एक्टर एक्रस को द बेटा देखो इसको रिफ्लेक्ट हो के जब लाइट जाएगी जब हम उसको प्रितिबं देखेंगे आप इसको ऐसे समझो प्रजेक्टर को जो प्राणे प्रोजेक्टर आते थे ना जब अब सिनेमा हाल में जाते थे तो उसको रील को हाथ से चलाना पड़ता था ऐसे करके रील को जब रील चलती थी तो बेसिकली आप इसको ऐसे समझो आपने स्क्रीन शॉट्स लिए होएगे ना तो मैं आगर ब बोलता हूँ मेरी continuous burst में screenshot ले लो बर्स में जैसे बोल रहा हूँ तो आप मेरी hand movement भी साथ साथ में देखोगे हर एक angle पे आप मेरी photo तो अगर मैं आपको बोल रहा हूं तो मैं सिर्फ क्या कर रहा हूं कि मैं आपको perfect कीश न कर रहा हूं तो मेरी जो फोटो बनेगी अगर मैं अगर मैं सिनिमा में देखना याँ तो कैसे बनेगी समय एक मेरी फोटो यह ही ऐँ presented कि यह Armstrong यहां तक आग आगय तक फोटो खिशती रहए ठीक पाँच फोटो किशुच यहां होती है तरिंट का सोगा उसके आगे से कि जैसे वह रील चला रही है तो मेरी फोटो आपको वहां पे स्क्रीन में बड़ी होती दिखाई देगी ठीक है और मैं आपको ऐसा करते दिखाई देंगो ऐसा बिल्कुल कंटीनुवस वे में एक वह पहले आती भी होती दी कोका गोला की जब वह आते था उसमें साथ में इतना तास का पत्य मिलते थे इतने में उसमें क्या होता था जैसे गांगुली ने शिक्सर मारा है तो अगर आप सर एक एंगल को ऐसे ऐसे करके तीरे-दीरे हर इक पत्य को रियल इमेज़ेस वाई यह एक्षली कमिंग फ्रॉम एन अब्चक्ट ठीक है एंड इट्स पिच्छर कैन बी टेकन उने स्क्रीन यह देखो अगर मैं यहां पर नहां रखूं तो इसकी में नहीं बनेगी थीक है अगर मैं यहां पर यह चीज ना रखूं इसको हटा दूं टिसकी इमीत नहीं बनेगी आघी य की किना मैं ने देख़ा हूटा था छुट्रक होते हैं आपने डेखा होगा मिलता था इसे को कैमरा नी होते थे लिस्जांट ऊली होते थे यास। यास बेटा ने पिचर पड़ेगे बेटा इसकी पिच्चर यहाँ पे आपको देखेगी तीक है यह आपने प्ररा लगए है रियल इमज क्या होती है। सब्सक्राइब उट नवहें विञाशनित months वेरियल वर्श्विव स्वर्शनिज्स फिकर है। तो what is virtual image then, real image is found when the light rays coming from an object actually meet at a point after reflection from the mirror, ठीक है जी, तो यह actually यहां पर reflect होके, यहां पर actually यह they are meeting, जैसे मैंने आपको यहां पता है, यहां पर mirror रखा था, हमने, let me remove it, ठीक है, ठीक है, तो यहां पर हमने object रखा था, यहां पर टकरा के इसकी, reflect होके उसी plane में वापस मुड़ गिया और यहां पर उसकी image हमें दिखरी, ठीक है, done, यह बहुत important बहुत है, यह reflected होएंगी बेटा, ठीक है, ठीक है, लेकिन अगर मैं दूसरी बात करता हूं, virtual imaging की, तो they are not real, because they cannot be projected, ठीक है, इनको project नहीं किया जा सकता, ठीक है, वहां पर image है, उतनी देर तक image रहेगी, जितनी देर तक वो object रहेगा, अगर वो चला जाते, तो image आप वहां पर ले नहीं पाओगे, ठीक है न, yes, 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 Ruben, तो अगर मैं यह देख रहा हूं, एक लड़की अपनी वो देख रही है, फोटो को देख रही है, तो image which cannot be obtained on the screen, इसका मतलब समझ तो इसका प्रती बीम इदर पढ़ रहा है, ठीक है जी, इसका प्रती बीम इदर पढ़ रहा है, पर actually वहां पे image आप इसकी photo, मतलब अगर आप देखो सर मैं तो face में आपकी photo screenshot ले सकता हूं, अगर मैं शीशे में देखो, उसको नहीं बोलते बेटा, हम बोलेंगे कि यहां पे आगर आप परदा रखो, इसके पीछे, शीशे के पीछे, क्या आपकी photo पड़ेगी, आपको दिखेगा photo में, नहीं दिखेगा न, तो इसी को हम बोलते है, virtual image, ठीक है जी, virtual image कौन सी होती है, they cannot be taken on a screen, screen पे नहीं ली जा सकती, जैसे मैंने यहां पे एक परदा रखा था यहां पे पेपर रखा था, तो इसकी reflection यहां पर पढ़ दी थी, ठीक है, अगर मैं एक plane mirror में देख रहा हूं, जो घर में शीशा पड़ा होता है, उसमें देख रहा हूं, तो उसमें आप image देख पाओगे, but, क्या होगा, उसको screen पे नहीं ले पाओगे, very good, गुल्षन, ठी ठीक है, ठीक है, ठीक है जी, गुल्षन ने बहुत अच्छी बात बोली, हम इसको आगे लेके जाएंगे, पर इतना समझ लो, यह virtual है, virtual मतलब उसी plane के दूसरी तरफ बंढ रही है, कैसे बंढ रही है, मैं अभी बताता हूं, जैसे कि अगर मैं देखू यहां पे, यह दिख आदे कि अगर मैं picture को देख रहा हूं, उसको मैं एक mirror के आगे रखा, यह mirror है, जिस time यह मैं यहां पर ऐसे ऐसे कर देता हूं, इसका मतलब होता है, कि वो polished surface नहीं है, वो painted surface है, हाथी हाथी, यह तो इसकी photo देख रहा हूं, तो मेरे को एक चीज़ दिखेगी, कि मेरे को photo, अ token नहीं दिखनी चाहिए थी, but मेरे को जब मैं शीशे में देखता हूं, मेरे को शीशे में दिखती है, इसकी image, ऐसे कर ठीक है, तो virtually क्या का मतलब होता है, if the rays were coming from behind timer, तो आपको अगर हम सीधा देख पाते हैं, तो ध्यान से देखो, laugh reflection कि अगर मैं इस phone को देख रहा हूं, तो इससे मेरी तरफ आखे में कोई image आ रही है, और मैं उसको देख रहा हूं, ठीक है न, but, yes, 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 very good, पल भी, तो बट इसका बात क्या भी, देखो द्यान से समझ लो इसको, तो यहां पर image जैसे आनी चाहिए थी, इसकी image यहां से आ रही है, और टकरा के मेरे पास आ रही ह यह द्यान रखो अपना, शीशे के पीछे बन रही है, ठीक है जी, done बेटा, तो जितना यह शीशे के आगे होगा, इतना ही यह शीशे के पीछे होगा, उतना ही distance में इसका शीशे के पीछे होगा, done, तो आपको कैसे लग रहा है कि अगर मैं एक image देख रहा हूं, देखो इ यह object पड़ा है और इसकी यह photo देख रहे होगा, तो हमेशा physics में convention होती है कि जहां से object पड़ा है, उसी से light ray आए, ठीक है, तो यहां से light ray आई, यहां पे angle i1 पे angle of reflection r1 हुआ, मेरे आखों में दिख गया, दूसरा object से ray आई, वो दूसरे जगा पे टकर आई, वहां पे i2 बन में opposite side में आप तो image दिखाई देगी, done बेटा, are you getting, yes, यहां पे angle of reflection को follow तो कर रहा है, बट कर कह रहा है, हमें कहां लग रहा है, कि image कहां से आ रही है, शीशे में बहुत पीछे से आ ठीक है, तो इसको बोलते है, जो actual image ना हो, जो आपको ऐसा लगता है, कि बनाई गई है, आपको ऐसा लगेगा कि वो image आपके opposite angle से आ रही है, ठीक है जी, इसका classic example आपके 3D glasses देखे होएंगे, आपने, image दो बन रही है, picture screen पर बन रही है, वो 3D बन रही है, oh sorry, वो है real image, ठीक है ना, मैंने भी आपको example बता, लेकिन जब आपने 3D glasses लगाई होईगी, तो आपको कै इसा लगता है कि आपके आखों के सामने बिलकुल image बन रही है, लग रहा है ना समझ, तो that is a virtual image, ठीक है, virtual image आखों के सामने जो बनती है, ठीक है जी, जो actual image नहीं है, बट आपको क्या दिख रहा है, आपको आखों के सामने देखे, अगर आप चश्मा उतार दोगे, अगर जो जो आप चश्मा देते हैं, 3D image वाला, वो अतार दोगे, तो आपको simple image दखाए देगी, समर थोड़ी से दूदली देखेगी, क्योंकि वो इसको इस तरह से alter किया जाता है, ताकि आपके आखों में, वो 3D image बना सके, done, everybody got this, okay, हाँ, तो दूसरी बात जो आपको याद र सकती, जहां से अगर आप, जो mostly mirror की, plane mirror की image होएगी, वो virtual in nature होएगी, ठीक है जी, तूसरी बात जो हमें याद रखनी है, वो यह है, कि जब भी हम शीशे के आगे कुछ रखेंगे, ठीक है न, plane mirror के आगे रखेंगे, plane mirror को आप ध्यान से देखना, जब आप शीशा नया नया लेके आते हो, तो आप उसके पीछे देखना, उसके पीछे जो होएगे न, surface, पूरी की पूरी coat किया जाएगा, ठीक है, यस बेटा, गोल्चन, अभी हम वहीं जा रहे है, अभी हम plane mirrors में पहले, plane mirrors को को खतम कर ले, यस, शुबम, very good, ओके, तो पीछे वाली service polish की जाती है, अगर पीछे वाली service polish ना आओ, तो हम कुछ देख नहीं पाएंगे, ठीक है न, समझे रहे हो, पीछे वाली service polish की जाती है, ताकि आगे वाली silver जो है, वो reflect कर सके, proper reflecting service बन सके वहां से, ठीक है, एक चीज़ आपने ध् experiment करके देख सकते हो, कि जब भी मैं कोई object रखूँगा, शीशे के सामने, उसका जो प्रती बिम पड़ेगा, वो शीशे से उतनी दूरी पे होगा, जितना की वो आगे है, इसका मतलब समझो, जैसे मैं यहां पे example दे रहा था आपको, कि इसका जो इतना distance है, let me show in a different color, यह object का plane mirror से जितना distance होगा, इसकी shadow का भी उससे उतना ही distance होगा, यह समय लग रहा था, ठीक है, transparent होगा नहीं, तो very good Sophia, ठीक है, distance same होगा, ठीक है तो अगर यह distance 5 meter है, तो यह भी distance 5 meter ही होगा, done बेटा, are you getting my point, ठीक है, तो इसी को बोला जाता है, virtual image जब हम बनाते हैं, ठीक है, image होगा, found by the plane mirrors is virtual and erect, यह ध्यान रखो, virtual मतलब क्या, वो पर्दे के दूसरी तरफ बन रही है, वो शीशे के दूसरी तरफ बन रही है, सोचो, ठीक है न, और वो real नहीं है, ठीक है न, real कब होएगी, जब reflect होके, अगर मैं बताता हूँ, अगर मैं बोलता कि यह शीशा transparent होता, तो इसके बाहर मेरी यहां पर, मैं अगर वो लेके जाता, क्या कहते हैं, क्या बोलते हैं उसको, paper लेके जाता है, यहां screen लेके जाता है, ठीक है, यहां पर screen, यहां पर नी, sorry, यहां पर नी, यहां पर screen रखता, तो reflect होके, यहां पर photo बननी चाहिए थी, इसकी, उल्टी, ठीक है, वो नहीं बनी, हमने क्या कर दिया, यहां पर इसका पिछला जो जगा है, उसको अच्छे से paint कर दिया, और आगे silver डाल दिया, तो उसे reflect होगी, picture कहां बन रही है, यहां पर बन रही है, ठीक है, तो इसका मतलब virtual image, इसको आप screen पे नहीं लेके आ सकते हो, projector पे नहीं लेके आ सकते हो, ठीक है, done बेटा, ओके, अब इसको एक चीज़ और समझने वाली है, यहां पर, let me show you, दोनों बन जाएगी बेटा, अभी क्रा देते हैं, tension क्यों ले रहे हो, अभी क्यों करना, तुम्हें सब कुछ, अभी कौन के mirror करना, convex mirror करना, tension मतलब आएगा सब कुछ, आएगा तुमारा question भी आएगा, ओके, तो virtual image समय लगकी बेटा, mirror के जो दूसरी तरफ बन रही है, उसका प्रतीबिम बन रही है, जितना इसका distance यहां से होगा, mirror से उतना ही distance इसका इधर से होगा, खीक है, erect का meaning, yes, good, यह question अच्छा है, erect का meaning का होगा, मतलब, erect का मतलब बिल्कुल सीधी बनेगी, हम real image देख आया थे, उल्टी बन रही थी न, अगर मैंने उंगली ऐसे किया, तो उल्टा उसका प्रतीबिम कैसा बन रहा था, उल्टा बन रहा था, वही photo देखो, याद रखो, कि अगर मैं यहां पे बलब की photo बना रहा हूँ, बलब की यह reflecting surface ले रहा हूँ, तो यह उल्टा बन रहा हूँ, तो object अगर मैंने सीधा रखा तो उल्टा बन रहा है, ठीक है, और यह देखो, और यह भी देखो, यहां पे जब मैंने मौबती सीधी रखी है, तो इसका प्रतीबिम उल्टा बन रहा है, ठीक है जी, लगी क्या मतलो, light का, किसके संदर में बात करो, संकेत, light का angle change होगा तो, यह सिर्फ का, I completely agree with you, ठीक है, और यह समय लग गया बटा, ठीक है, अब हम एक question करते है, तब उसके बाद आपको बना चले कि आप क्या बोल रहे हो, ठीक है, आपको क्या बोलना जागा, हाँ, तो same distance ही होगा बेटा, जितना image के मैं पीछे जाओंगा, उतना image मेरे पीछे, image जो होएगी, वो mirror के पीछे होएगी, ठीक है, जितना मैं आगे जाओंगा, image मेरी उतना आगे आईगी, ठीक है, यह समझे हो, अब द्यान से देखो इसको, अगर मैं अपनी photo देखूंगा, एक शीशे में, तो कई बार question पूछा जाता है, कि शीशा कितना होना चाहिए, त ठीक है, नहीं बेटा, नहीं रहेगी विर्दी जी, नहीं नहीं, नहीं रहेगी, बट यह reflect होके आ रहा और यह देखो आप पर्दे पे लिखोगे ना, इस image को आप पर्दे पे ले सकते हो, ठीक है न, अगर objective बंद कर दोगे, अगर light बंद कर दोगे, तो कहीं पे बनेगी समय रहे हो, अगर आप शीशे में देखना चाहरे हो, अपने आपको और light ही नहीं कहीं पे है, तो reflect ही क्या होगा, तो object तो necessary है, और light भी necessary है, दोनों चीज़े necessary है, ठीक है, यह यह तो basic है, ठीक है, चलो आगे, यह question कर रहे थे, कितनी height का mirror होना चाहिए, तांकि मारी proper पूर the height as you are tall, तो अगर मैं 6 foot का हूँ, तो कम से कम mirror मेरे को, 3 foot का चाहिए होगा, तांकि मेरी proper image, पूरी image बान सकते, ठीक है, done, half of our height, यह समय लगी आपको, now before we moving ahead, let's do a little bit of test, कुछ question डालूँगा मैं आपको, चलो, करो answer इनका, दो question डाले मैंने आपको, जो इस पे mostly बनते होते ह हैं, दोनों question के answer देखो, आपके सामने आए गयोंगे, अवेश में answer मत करो, गलत होता है, जल्द बाजी मत करो, दिकरा तुम्हें YouTube बलो, नहीं बेटा, वीना क्राइस्ट, वीना नहीं बेटा, ऐसा नहीं आता कभी question, बेटा, यह understanding है, अभी मैं तभी बोल रहा हूं, वीना, इस टाइम पे आप understanding पे ज़्यादा concentration लो, ठीक है, rather than कि मैं, मैं यह आएगा कि question के नहीं आएगा, मैं आपको knowledge impart कर रहा हूं बेटा, यह logical things होती है, जो आगे जागे बहुत बेख करती है, तो अभी यह मत सोचो कि एक paper में आएगा के नहीं आएगा, दिमाग में आपका चलना चाहिए बस, ठीक है, logic कर रहा है, ठीक है, जल्दी करो बेटा, जो class लगा रहे हैं, जल्दी से जल्दी question को अच्छे से पढ़ लो, दोनों मैं, मैंने आपको देखो, तभी हिंदी में भी translate किया है इसको, पर answer फिर नहीं ठीक आ रहे, यहाँ पे मत करो, chat में मत करो बेटा, type your answer, distance टून रहा है, बेटा आपको, ठीक है, बहुत कम लोग हैं, जिन्होंने अभी भी answer सही किया, ध्यान से question को पढ़ो, और इसको ध्यान से करने की कोशिश करो, मंजिंदर कौर्जी आपको दिया गया है, आप उसको, महां पे click करो, ठीक है, ओनलाइन पे, option दिया गया, A, B, C, D, उस पे click करो, send करो, नीचे देखो, end में लिखा होगा, send दिया question, ठीक है न, हाँ, दो question है बेटा, नीचे वाला भी question है, वो भी check कर लो, यह देख लो, यह question है, second वाला, इसका शायद मैंने हिंदी मेन वाद करना रह गया, basically वो क्या कर रहा है, कि वो एक driver है, वो गाड़ी को पीछे कर रहा है, कितनी speed है, उसकी 2 meter per second से पीछे कर रहा है, ठीक है, ताक एक पीछे काड़ी खड़िया, उसके साथ उसको देख के कर रहा है, तो कितनी उसको क्या लगेगा कि जो पीछे गाड़ी है, वो उसकी तरफ कितनी जो उसका प्रती भी मढ़ रहा ज्यान से इस question को करना नहीं आएगा अर्बिन बेटा यह मेरे लिए बस मेरे को दिख रहा है कि कौन लोग सही कर रहे हैं कौन लोग गलत कर रहे हैं यूटुब वाल दिखरा है कोस्चन अर्शीं इस question विड़ा गुटुब वाला अंसर सही करो बेटा काफी लोग गलत आरे अंसर चलो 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 गुटुटुब चलो लेट मी एंड दा वोटिंग सबने कर लिया है सबने कर लिया सब्मिट कर दो सारे आंसर जल्दी जल्दी सारे सब्मिट कर दो ठीक है सब्मिट कर दो अब मैं रोज टेस्ट ऐसे question डाला करूँगा ताकि आपको पता चलता रहे कि किस तरह से आपको मॉक एक्जा जो ट के सब्मिट कर दिया सब्ने सबने द्झे सब्से देखो संट करना संट का भटन वहलगा क्यों में सब्मिट का बटन लिखा हूं दो कर दो सेंडमारे ऑफिम जो यंश ये श है watching चलो लेट मी एंड दा वोटिंग लेट मी क्लोज इट ठीक है चलो अब हम इस क्वेश्चन को सौल करते लिखो मैंने कहां लिखा होगा यह क्वेश्चन तो क्वेश्चन फर्स्ट जो था उसका आंसर है जो है इसका रिजल्ट रहने दो बेटा रिजल्ट यह सिर्फ पॉल था मेरे को पता चलने के लिए आपकी कितनी अंडर्स्टेंडिक हो रही है तो मैंने क्या बोला कि डेविड जो है डेविड जो अब्जेक्ट है ठीक है एक बंता है वह चार मिटर दूर खड़ा है एक प्ल आगे आता है जब वह एक मिटर आगे आता है तो उसका प्रती बिब भी एक मिटर आजएगा ठीक है तो दोनों में कितना डिफरेंस था पहले चार यहां चार यहां आठ मिटर का डिफरेंस था ठीक है अब वह क्वेशन में पूछ रहा है दोनों में कितना डिफरेंस बाकी बचा अगर वो एक मिनट इदर से आ गया तो एक मिनट इदर से भी तो आगे आ जाएगा ठीक है ना तो दोनों के बीच अप कितना डिफरेंस रह गया तीन ही यहाँ और तीन ही यहाँ तो आंसर वास नॉट यह देखो मैंने क्वेश्चन में क्या पूछा था तीन प्लस तीन जे आयेगा अंसर क्योंकि मैंने क्वेश्चन में आपसे पूछा था कि दोनों के इमेज में इमेज में और डिविड में कितना डिफरेंस है अगर मैंने पूछा यहां पर क्वेश्चन पूछा होता कि वह शीशे से तो में इमेज में कितना डिफरेंस है ठीक है तो यह ध्यान से कुश्चन तब इन बोलता हूं ध्यान से कुश्चन को समझा करो बहुत असान होता है क्वेशन बट हम उसको क्या करते हैं कि इसको ऐसे ही डिफिकल्ट बना लेती है समय रहो कि उसी तरह जो सैकेंड कुश्चन था बेटा उसमें मैंने बोला था कि भई कि इसको थड़ा सा रंगो करना रहा है बेटा सबको बेटा गुल्चन दुबारा रिफ्रेश्च कर लो हो जाएगी ठीक है यह इमेज दिख रही है ना सबको ओके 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 कुल अब हमने देखा क अरी आधर है कुश्चन था कि एक गाड़ी है हमारे पास टीक है घॡ़ी पीछे को जा रही है इस तरफ को जारी घड़ी कई साइड कर रहा यह expect or गाड़ी है जो खड़ी है वहां पर एक उपिप SIア कि ए अपनी बैक साइड त मिरएं से इसको तम देख रह है बैक कर रहा ह ठीक है तो इमेज उसको उसकी तरफ कितनी स्पीड से आती दिखाई देगी डबल हो जाती है यह आती रखना आपको ठीक है ना क्या मतलब है इन दस प्लेंड मिरर दा अब्जेक्ट एंड इमेज आलवेज रमें अट सेम डिस्टेंस फ्रॉम दा मिरर सो वेंदा का रिवर्स इमेज विल आलसर में टू मूव ठीक है ना उसी की तरफ दो मिटर पर सेकेंड से मूव करेगी और मैंने आपको बताया जब दो ऑब्जेक्ट ऑपोजेट स्पीड में मूव करते हैं ठीक है ना तो हमेशा उनकी विलॉसिटीज एड हो जाती है ठीक है तो मैं यह ने आपक भी भी चूछी दूसरी काड़ी दूसरी तरफ से आ रहे हैं वहғ कितने से आहरी है सो मीटर से आ रही है तो आपका ऐसा नहीं लगता कि कम्बाइंटि सीचे ऋची याए वससे कुछ सीधी ऐसे करे टकराती है वह बहुत ज्यादा टेंजरस होती है उससे बहुत ज्यादा नुकसान होता है ठीक है कोई बात नहीं पेटा इसी अंडेस्टैने ये टंबर काउंट नहीं होएंगे अब यह यह सिर्फ आपकी अंटेस्टेंडिक के लिए वेटा आकि आपको पेपर में डिफिकल्ट ना लगे यह जो आपको प्रिति बादवा जी का मैसेज आ गया जी वेरी कुट प्रिति बादवा तो समय लग रहा है तो स्पीड जो आएंगी एड हो जाएंगी तो इस अबजेक्ट को एक देखने वाले को क्या लगेगा कि दोनों की स्पीड इतनी ज़रा तेज थी न क्या बात है एक अगर यह भी स सब्सक्राइब तो दोसों की स्पीड से एक्सिडेंट होगा ठीक है ओके जी डन बेटा पिक नहीं आ रही मेरे पिक क्या करने आपने ठीक है आपको यह वाली पिक आनी चाहिए प्रेजेंटेशन वाली चाहिए पस लग्या बेटा समझ तो वी हब डन प्लेन मिरर इसकी हमन कर ली हैं सारे के सारे क्वेश्टन कर ली हमने बस यह कोशन द्यान रखना कि वह क्वेश्टन में पूछा कहां से गया है ठीक है ठीक है बेटा गुरविंदर विर्दी आप राइक कि मॉख कोशन मैं रोज ऐसे कुछ ना कुछ टॉपिक के रिलेटेड दो चार कोशन रोज लेकर आप ठीक है गुरविंदर विर्दी गुड सुजेशन विटा तो एक आपने ये भी चीज़ देखे होएगी लेफ्ट राइट मिरर इमेजिस जिसको बोलते हैं ठीक है यह मैत का भी आपका हिस्सा है याद है मैत में पूछा जाता है अगर मैं इस तरफ को हाथ लेकिन अगर आप अपने शीशे से देखो उसको तो उसका सही प्रतिविम आपके तरफ पड़ेगा सीधा प्रतिविम पड़ेगा आपकी तरफ उस पे लिखा होता है अबुलेंस इसलिए क्योंकि जब भी हम इमेज लिखते हैं उसका उल्टा प्रतिविम उसका उल्टा ए ठीक है ना हाथ चलो यह भी हो गया ना यह बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है इसको द्यान से समझे ना बेटा क्योंकि हमने तीन मिरर्स पढ़ने हैं आज ही यह सबसे पहला मिरर्स हमने पढ़ लिया प्लेन मिरर प्लेन मिरर समझे हैं जो शीशे की बात कर रहे हैं अगर मैं खडकियों में शीशा लगाया क्या मांना जाएगा नहीं समझे रिए हो जो घर मैं आपके शीशे लगे होते हैं जो विंडो पेन लगे ऊते वह नहीं वह ग्लास है समझे रहो मिरर इस सम्थिंग अलग जो आप जिसमें आप अपनी तस्वीर देखते हो उसको प्लेइन मिरर ठीक है इमेज हमें कुछ चीज़े जो अभी पढ़ा चली है जो हमने अभी पढ़के हैं इमेज फॉंड बाइद प्लेइन मिरर इस वर्चु होना वो भूल हो सकता है ठीक है वहाँ पर होता है पर एकस्वल में क्या होता है कि मीटिंग एप में क्लास नहीं चल रही राजन कोई बात नहीं वेटा एक बार दुबारा जौंफ टॉइस तो बेठा अब से regular जूं करा करो सकते हो सक्याथ कहुत् jam चलाऊंगा ही चलाऊंगा उसकी टैंशन मतलो बट क्योंकि यह सिस्टम कुछ ऐसा है कि जितना इसको समझोगे उतना इसमें अच्छा आपका रिजल्ट आएगा ठीक है क्योंकि एंड में तो इस सिटम ने अनलाइज करना है ठीक है कुछ लोग है जैसे कि हें प्रिया है या तो और मच्चे हैं हमारे पास जिनके नंबर कल जीरो आया है जिन्होंने सब्मिट का बटन नहीं दबाया था या किसी कारण वच वह नहीं हो पाए तब ही मैं उनको आग्रे करूंगा आग्रे पुर्ण निमर्ता पूर्ण आग्रे करूंगा कि वह इस सिस्टम को जुरूर ट्ैक से यह और मैं इससे च्टेक्नालोजी में मतलुप्टर अगर मैं अगर परढट ऎससे हैं तो इससे होना चाहिए यहाँ पर आर सबीत कर सकते हैं आपको पता है मैंने सिस्टम में अब हो सकता है हाँ जी देखो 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 यूट्यूब पे जी सतके देखो बट ट्रेस्ट आपका जब भी होगा वह यहां पर होगा तो कल जैसी प्रॉब्लम ना आए आगे से तो तब मैं इस पात के लिए कर रहा हूं यह जन्रेशन थैंक यू बेटा मेरी हिंदी को सराहने क के लिए ठीक है thank you you know jВы not jela पढ़ अब मैं अवन मैं इतने को हिन्धी में T्रास्लेट किया भी की तो जब आप नहीं करते हूं किसी चीज को तो वह इक夠 डिफिकल्ट ही लगती या शुरू में तो में को 12 लगी थी बट वınız यूँ आप और लेंविच ठीक है तो इस नोट डैट मच डिफिकल्ट और हिंदी तो वैसे भी मेरी फेवरेट है दस्वी में मेरे चरान में नमबर आय थे छोड़े काफी टाइम हो गया कोई बात नी कोई बात नी मैं चिंद्रकॉर टेस्ट दो बेटा टेस्ट आपकी रिवीजिन के लिए होता है हमें बीपन चलता रहता कि जो हम पढ़ा रहे हैं आपको समझ लग रहा है कि नहीं लग रहा अगर नहीं लग रहा है तो उसको इसका फोटो बहीं पांच मिटर में ही बनेगा उसका प्रती भी उसका सेम साइज का ही बनेगा सेम साइज का मतलब अगर यह पांच मिटर का अबजेक्ट है उसका प्रती भी पांच मिटर का कम या बड़ा नहीं हो सकता है जितना आप आगे जाओगे उतना आपका प्रती भी आगे आगे जितना पीछे जाओगे तो उतना ही प्रतिवीम आपका पीछे जाएगा जितनी स्पीड से पीछे को जाओगे उतना दीरे जाएगा जितनी स्पीड से आगे को तरफ आओगे उतना स्पीड एड़ ओल्वेज गैट इस पॉइंट ठीक है दा इमेज प्रतिवीम आपकोच रचे यचार जाएगे है जाएगे झाल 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 दो इन पूर बस टाइम ना करो टाइम दो मत वही तुम बाते करने शुरू करें तो से टाइम पे अच्छा जी मिस्कर रहे चला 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 पार्टी चार्टी चला वो नेट का थोड़ा साइशू आ गया था मेरे भी आजाता है वही कभी कभी ठीक है चला तो इमेज हमने देखा था कि एक तो सेम इन डिस्टन्स पर बढ़ेगा ठीक है एस अब्जेक्ट इस फ्रंट ठीक है सभी बड़े बना रहे हैं किसका चलो चलो बस करो बस करो बड़ा मसाला लग गया शुल्ताना सुल्ताना जी आपका बड़्डे है वेरी एपी बड़्डे बेटा ओके थर्ड पॉइंट ताइम में जिदा प्लेंड मिरेज दा सेम साइज ऑफ टैट अब्जेक्ट की अगर मैं आप शीशे में अपनी शकल तो अगर आप शकल देखते हो आपकी सखल शकल जो हो उससे बड़ी तो नहीं होते ही जितनी आपकी एक्चुल है इक है न संकेत का भी है तो हैपी बड़्डे संकेत अंड सुल्ताना तो उन्हों का हैपी बड़्डे बेटा नहीं है अच्छा चलो एनिवेस तो यह समझ ल अगर हमारा राइट है तो उसका लेफ्ट हैंड होगा ठीक है ना यस वर्चुल अप्राइट अप्राइट का मतलब होता है ठीक है जी वेरी गुट गुल्शन चलो अपोसिट भी होगा वेरी गुट तो वी हैव दन ब्लेन मिरर्स नाओ यहां पर जो आपको पेपर में देखने में और ड्रेसिंग टेबल में बाथरूम में लगाया जाता है अपने अपने आपको देखनी की जुरूरत है वहां लगाया जाता है ठीक है प्लेन मिर्स अपिक्स्ट उन दा इंसाइड वाल्स अव द शॉप्स लाइक जोएलरी शॉप्स तो में लोग बिगर इस तो किसी अगर आप जो यह जो जुवैलरी बेशते हैं लोग ठीक है ना खास करके वह वहां पे अगर आप जाओ तो वहां पर आपको शीशे शीशे दिखेंगे ठीक है ना शीशो में रखा जाता है सब कुछ बैसी वहां पे क्यों ताकि वह और अट्रैक्टिव लगे आप देग्री आर वार अनदर से बाहर निकालता है तो आपको पुछ भी लगता है थीखना आर यूचेटिंगा पॉइंच ऑंट कीक है तो प्ली सफिक्टेद ऑन ब्लाइंट टर्न जहां कर मतलु ना इंटी डिग्री की टर्न होती है इस जंक्शन पर तो वहां पर specifically लगाए जाते हैं plane mirrors तांकी इसपरफ सी एंकल पर लगाए जाएंगे कि इस वहले को इधर वादा है Nej डिफरchauर जो बंदा एधर से आ रहा है उसको भी जिछे कि यहां पर क्या हो रहा है और जो बंदा इस तरफ से आ रहा है उस तरफ उसको वह भी देख लेकि दूसरी तरफ से कोई गाड़ी आ रही है या नहीं है तो वहाँ पर मेर्स लगाए जाते हैं ठीक है ब्लाइंड डॉन्स पर ठीक है प्लेन मिर्स अर यूजिन मेकिंग पैरिस्कोप पैरिस्कोप क्या ह होती है सारी मिर्स जितने भी हम पड़ी पैरिस्कोप एक ऐसा यंत्र है जो आप पाणी में नीचे जैसे सब्मरीन होती है उसको उपर देखना है कि कितनी बड़ी शिप जा रही है मैं कहां पे हूँ या कौन सी सब्मरीन में होते है तो वह नीचे पाणी की सथा के नीचे इस पार उसको फोटॉ कौँ सी देखनी अ उपर की देखनी ही है कि कौन सी शिप और नहीं है तो वह क्या करता है वह एक शिष का प्रतिमी इस एंगल पर लगा जाते हैं तो हर एंगल पे यह रखा जाता है ताकि आपको उपर वाली इमेज या बाहर वाली इमेज भी यूज करें इसका पहला यूज एजिप्शियंस नहीं किया था मिसर की सब्वेता ने तो वहां पे क्योंकि पिरामिड्स में लाइट तो है नहीं ठीक है ना तो पिरामिड्स में सारी की सारी इसका में इसका स्क्रीन शोट ले लो हां यूज इन आटो मोबिल्स आलसो वेरी गुट ठीक है कभी आपने देखा होगा गाड़ी चलाते सामय है जो आप पर जुसको आप ऐसे करके सेट करते हो अंदर वाला जो होता है मिरर वो कौन सा मिरर होता है अच्छा थीक है तो यस बैक साइड जो आपका मिरर होता है तो उसमें आप यूज करते हो इस मिरर को तांकि आपको पता चल जाए कि जो एक्चुल डिस्टेंस देखो प्लेन मिरर का क्या फायदा है आपने देखा होगा अगर आप बाहर वाला इमर देख रहे हो बाहर वा जिसको बोलते हैं गाड़ी में जो बाहर लगा है गाड़ी के बाहर लगा हुआ द्यान से देखना जो ड्राइवर होता है जब वह गाड़ी को देखता है उदर को उसको जादा बड़ा व्यू दिखता है बट इमेज का चक्कर होता है कि वह जब मिरर में देख रहा है प्ल में लग रही है यजी जिवह क्यों होता है और कैसी होता है या आ जम पडेंगे प्लेंगे में में एकशली असली फोटो देखती है गाड़ी कितनी आगे आगे है या आप से पीछे है या कितनी स्पीड से आ रही है हो आपको पदा चलेगा प्लें मिरे से साइड एंगल से आपको बहुत दूर का व्यू दिखेगा वह हमारा कॉन के मिरर होता है बेटा फन के कि कन वैक्स होगा मेरे का जाए से तो नाओ वे शुट्ट दू सम अधर थिंग्स अपार्ट फ्राँ है हमने सब किस डिसक्स कर लिए नाओ लेट स्टाट करवड मिर शीन जिसको स्फेरिकल मिर्स बोलते है वैट अफ दोस मिर्स सफेरिकल मिर्स अगर आप देखो तो यह गोल सा आकार का जो है यह हूता है थम सा होता है जैसे यह तलिक मेटल चा तो एक तरह का spherical mirror बोलेंगे हम इसको ठीक है एक normal plane mirror और इसमें क्या फरेक है इसमें सिर्फ इतना फरेक है बेटा की curved होता है ठीक है गोलकार होता है curved होता है ऐसे करके कर्व किया जाता है उसको ठीक है यह कर्व होता है इसी तरह से ठीक है तो हम देखते हैं यस गाड़ी में convex side वाला rear mirror is convex mirror yes चले आगे तो यह जो होते है mirrors होते हैं अगर मैं इसको अच्छे से आपको बताना चाहूं तो यह जैसे मैंने अभी बताया देखो अगर मैं गोलकार देखूंगा तो सोचो मैंने यह mirror है अगर मैं कॉली दो कोलियों को जोड़ दूँ लेट मीशो यू अगर म पूरा का पूरा spherical बन जाएंगी अब मैंने क्या कीया उनको mirror को काट विया ठीक है जब मैं mirror को काट दूँँगा ठीक है खना तो अंदर वाला पर जुट ऑन जाएगा यह वला हिस्स कॉन गेव बाहर वाला से जो पे टू है वह बन जाएगा मतलब गुफा होती ना गुफा तो यह गुफा बन जाए तो कॉन केफ, कॉन वेक्स, कॉन केफ, कॉन वेक्स, लग के समझे, यस, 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 अब इसकी यूस पर जाओ, अभी बस इसका हम ब्रॉडली समझने की कोशिश कर रहे हैं, समझे रहे हैं, और अगर मैं इसके बाहर वाले जगा को शीशे मतलब लिश कॉन सी सर्फिस है यह, कॉन वेक्स मिरर, अगर अंदर वाले सर्फिस पॉलिष्ट है, ठीक है, अंदर वाले शीशा जो पॉलिष है, तो हम इसको बोलेंगे, कॉन केफ मिरर, ठीक है, अरे यार ऐसा मत बोला करो सोनिया जी, या गरीमा से थी, मैं सबके मैसेज पढ़ता हू ठीक है, तो यह समय लग रही है, this is concave, दिखनी रहा आपको दिख रहा बेटा भी, जो ठीक है, try to refresh your mirror, जो भी यह है, ठीक है, और दिखना चाहिए, this is just your concave surface, ठीक है, तो अब अगर मैं जो पढ़ रहा हूं यहां पे, तो यह अगर मैं इसको आदा कर देता हूं, तो मेरे पास कुछ ऐसी photo बनेगी, यह देखो, अब यह जो यहां पर मैंने, sorry, यह जो blue blue area किया गया है, मतलब क्या है, कि इसका reflecting surface कौन सा है, यह वाला, अंदर वाला, तो मैं जब यह बात करूँगा, कि बाहर से मैंने polish कर दिया है, ठीक है, बाहर से मैंने paint कर दिया, not polish, बाहर से मै मैंने क्या रखा है, अंदर से मैंने उसको क्या कर रखा है, अंदर से मैंने शीशा लगाया हूँ, अंदर से मैंने शीशा लगाया हूँ, इसके अंदर, तो यह कौन सा mirror हो जाएगा, concave mirror, अगर ultra है, तो convex mirror, अच्छा, यह I don't know, बेटा, क्या update आएगी उसकी, आना तो जैसे इसको समझो, अगर एक कॉली ऐसी और ले आँ, मैं यहाँ पर, ठीक है, तो यह क्या बन जाएगा, ध्यान से बताओ, सफिर नहीं बन जाएगा, ऐसे करके, सफिर बन जाएगा, लगी बात, तो अब मैंने आपको बूला बूला था कि इसको आदा किया है, मैंने ठीक ह तो हर एक सफिर का मारे पास क्या होता है, बहुत गंदा सर्फिस है, बट चलो मान के चलते हैं, लेट मी शो यू, आता है मेरे पास ड्रा करने, कहां बेग है, शेप्स, सर्कल, जैसे अगर मैं बहुत बड़ा सर्कल देखूं, यह देखो, ठीक है न, आगे समझ, ड्रा करते है, ठीक है, ड्रा करते हैं इसको, यहां से, इसको मैंने आदा करती है, ठीक है, मान लो आदा हो गई है, ठीक है, ओके, तो यह मेरे को इस तरह से दिखाई देगा, हर एक सर्कल का आपको पता होता है, उसका डायमेटर होता है, ठीक है, और डायमेटर को बोलते है, यह लंब क्या होता है center of the circle होता है center ठीक है रहा क्या बोलते हम उसको center of the circle पर जब आप इसको आदा तोड़ दोगे मतलब इस तरफ से इसको आदा कर दोगे let me show you different color तो यह रहा है इसका आदा ठीक है यहां से आपने आदा कर लिया यालो यालो जहां से है वहां पर उसने आदा कर लिया ठीक है तो center तो वही रहेगा ना इस इसका नाम पड़ जाएगा अब center of curvature sea of curvature ठीक है ओके तो यह जो center है बिल्कुल जहां पर मद्य भाग है इस पूरे पूरे सरकल का अंदर वाला जहां पर बिल्कुल center है हम उसको बोते center of curvature ठीक है डन और यह पूरे का पूरे को हम बोलेंगे क्या पूलेंगे हम इसको क्या बोलेंगे center of radius radius of curvature turkey supply supply Prozent hr さ छाँ से लेकर यहांo से लेकर सी से लेकर यहां पर के यह तक बीक तक हम इसको बोलेंगे यह जो इतनी जगा हमारे पास इसको बोलेंगे क्या बोलेंगे रीडियस ओफ कर अधिफीर का 10 नचिडिस्वूरे आ हिस्सा है मिरूर का यह मैंने सोच यहां से जितना ब्लू कर रहा हूं उतना मैंने काट दिया है ठीक है यह मिरर बढ़ गया कौन सा मिरर रहा कंके मिरर है क्योंकि इसकी reflecting polishing surface कौन सी है अंदर वाली है ओकि अब यह जो सर्व बंढा है इसका सी यहां बन जए का डिस सेंटर एक रहीर और यह 것을 बंजिए गा रेडियेश ओफ पर किर अजएगा है ठीक है अब डी का जो आदा हिस्सा होता है हम उसको ब्लते हैं focal point फोकस क्या हम बोलते हैं उसको फोकस ठीक है केंद्र बिंदु वेरी गोड पुलिशन कुमार तो फोकस जो होता है हमारा बहुत इंपॉर्टन रही रेडियस का रेडियस ऑफ करवेचर का हाफ होता है समझ के डन ये समय लगी पूरा अगर सरकल बनाऊं मैं तो उसका मानना जा अफल बोल्टेस को हाफो फ्रीडियस वरिगोड आयू अबसेंदिंग भी इस बेसिक कंसेप्ट ये समय लग रहा बेटा यूट्यू वलो यूट्यू वलो समय लग रहा कुछ टाइप करके बताओ कुछ चल रहा है समरा सिस्टम यूट्यूब अलग दीख रहा है कि बताओ टाइप करके ठीक है एनिए चलो आगे चलते हैं कौन सा रिपीट करना है बेटा पारूल यह कुछ नहीं है हमने एक सर्कल बनाया लैट में शू यू दुबारा से ठीक है अच्छा ठीक है ठीक है ओके तो यह जो हमारा यह कर्व सर्फिस है ब्लू वाला यह क्या है आपका रिफ्लेक्टिंग सर्फिस है इसका जो सेंटर होएगा हम उसको बोलेंगे सेंटर और सेंटर ओफ कर वेचर से लेके जो आपका बाहर जो रेडियस होता है यह हम बोलते है रेडियस ओफ कर्वेचर पर जो आदी हिस्सा होता बिल्कुल मिड़ पॉइंट अगर केंदर focus point यह focal point बहुत जरूरी है बेटा अगर यह focus point पे नहीं रखोगे चीज तो हमारे पास image अच्छे से उसकी तरह change हो जाएगी, image भी change हो जाएगी उसके साथ से, ठीक है, तो हमने यह देखा, अब ही आपको जो सारे line ने बताई है, ठीक है, तो अगर हम चमच देख रहे हैं, च समझ को, तो इस वाले side कौन सी होगी? Concave, उस वाले side कौन सी होगी? Yes, लग्या समझ? Convex. Done, एक और चीज़ मैं यहीं पर आपको बता देता हूँ, यह देखो, अब लग्या समझ? This is which mirror and this is which mirror, जब भी यह डंडियां सी बाहर कोई तरफ जाएंगी, जहां पर तरफ जाएंगी, इसका मतलब होगा, यहां पर paint किया गया है, ठीक है, वीडियो चल रही है बड़ा, कहां पर pause होगी है, चल तो रही है, वहां पर, चल रही है ना, YouTube पर, okay, so अगर वो जो बाहर चल रही है, जैसे यह डंडियां सी ब बाहर की गई है, इसका मतलब मैंने इस surface को paint कर दिया, और अंदर वाली surface reflecting surface है, अंदर वाली surface पे शीशा लगाया, इस surface पे शीशा लगाया, यहां पे paint कर दिया, ठीक है, तो अब यह देखो, इसका center होगा, इसको हमने क्या बोला, center of curvature, जो circle, अगर यह पूरा circle होता, तो इस principle axis को move करता है, इस principle axis basically एक ऐसी सीधी line है, diameter भी बोल लो चाहिए इसको, तो यह ऐसी line है, जो center of curvature को pass करती है, और यहां पे जो mirror लगा है, उसको touch करती है, तो यह वाली line है, ठीक है, x line, इसको principle axis बोलते हैं, ठीक है, अब हम आगे चलते हैं, यह p point तक, c से लेके p point तक हमारे पास क्या होगा, radius of curvature, लगी समझ, और इन दोनों के बीच में एक और midpoint है, आदा midpoint मतलब beach वाला point है, उसका नाम है हमारा F, क्या लिखते हैं उसको F, focus, ठीक है, इसी तरह इधर भी होगा, ठीक है, done, okay समझे लग रहा आपको बटा, okay इसमें क्या है, अंदर वाली surface को paint किया गया है, और बाहर वाली surface is the reflecting surface, सारी जो चीज़े होगी, वह यहाँ पर, ठीक है, जी, okay, done, अब हम सोरा से समझने की कोशिश करते हैं, तो हमारे पास क्या हो सकता है, देखो, देखो, एक चीज़ हो सकती है, जैसे अगर मैं बात करता हूँ, यहीं पर, let me show you, देखो, हमारे पास है center of curvature, ठीक है, और यहाँ पर, बीच में है focus, ठीक है, और है, ठीक है, तो object कहां कहां रख सकते हो, एक तो आप e और f के बीच में रख सकते हो, object, object को आप f पे भी रख सकते हो, focus पे भी रख सकते हो, object को आप c और p के बीच में भी रख सकते हो, object को आप c के ऊपर भी रख सकते हो, और object को आप c के पीछे लिए रख सकते हो, पांच case मनगे है मारे पास, done, object को आप कहां कहां रख सकते हो, between p और c और c के पीछे तक, यहीं लिए देखो यह पांच केसी बनते हमारे पास लगे समझ मैं दुबारा कर देता हूं यह देखो हमने कहा कि सी और पी के बीच में है फोकस फोकस बड़ा जरूरी है क्योंकि यह मिड़ पॉइंट है तो अबजेक्ट आप कहा कहा रख सकते हो या तो एफ और पी के बीच में ठीक है या एफ के उपर या एफ और सी के साथ में बीच में या सी के उपर या सी के पीछे यह पांच चीजे बन की हमारे पास एक दो तीन चार पांच यह पांच केसिस बहुत इंपॉर्टन ड़ेटा लग दी समझ तो जैसे अगर हम बात करते हैं एक मिनुट एक मिनुट बेटा कि अ कि इसके भी मैं हैं सिक्व डाल तूं कोई बात नहीं पर डाल देता हूं इसको इतना नहीं समय ना यहां से पूचे जाएंगे यह सिर्फ आपकी अंडर्स्टेंडिंग लिए यह देखो अगर मैं अब्जेक्ट को रखता हूं किसके में रखता हूं फोकस और एफ और पी के बीच में रखता हूं तो मेरा अब्जेक्ट का जो इमेज बनेगी वह वर्चुल बनेगी मतलब पर्दे के पीछे बनेगी फैरी शीशे के पीछे बनेगी ठीक है और बड़ी बनेगी तो image क्या हूं बनेगी इमेज बनेगी वर्चुल ठीक है वर्चुल अपराइट मतलब इरेक्ट और लार्जर जितना अबजेक्ट लार्जर था उसके ज्यादा उपर बने ठीक है इसको आपने समझना कैसे बहुत सिंपल है बेटा ठीक है बहुत सिंपल है आप सबने यह देखो मिरे को बताओ सबने वह स्केल देखा होता है जिसके एंड में एक छोटा सा लगा होता था शीशा और मैगनिफाइंग ग्लास की तरह होता था खीकर ना देखा था वह स्केल होता था हमारे पास पहले अब तो पता नहीं आता कि नहीं आता पहले स्केल आता होता था उसके स्केल के साथ में बिल्कुल एंड में एक मैगनिफाइंग ग्लास की तरह चोटा सा शीशा लगा वता था तो उससे आप अगर कोई कॉपी पे रखो ना ठीक ना उस उस शीशे को अगर आप कॉपी के में कोई भी रखोगे तो आपको अक्षर है वो बड़े-बड़े दिखते है ना लगे समझ तो वो आप क्या मूव कर रहे हो अगर आप फिजिक्स की लैंग विच में कर रहे हो तो फिजिक्स बोलती है आपने क्या किया आपने ऑब्जेक्ट को कहां रख दिया यहां पर फोकस उस उस शीशे के फोकस के अंदर रखोगे अगर फोकस के अंदर रखो लग गया समझ बेड़ा तो अब ये फोटो देखो ये ये जो मैंने तीली रखी है ये जो माचिस की तीली रखी है वो शीशे के बिलकुल पास में रखूँगा ठीक है जितना जारा पीछे जाता रहूँगा उसकी इमेज पे अफेक्ट पड़ता रहेगा वो चोटी चोटी होती रहेगी पर जितना शीशे के पास जाओंगा अपनी साइस से बहुत जारा बढ़ा हो जाएगा ठीक है डन ये जो सेकंड एक्जामपल है कनके मिरर की वो भी यही तरशाती है देखो कैसे जो लड़कियों के पास ये मेकप मिरर बोलते हैं चोटा सा होता है ठीक है ना क अपने पास रखती है मेकप मिरर को ठीक है इससे साइंस क्या बोल रही है साइंस बोल रही है फिजिक्स बोल रही है जितना आप अबजक्ट को ना यहां पर आप शीशा नहीं अबजक्ट आप हो तो जितना जादा आप शीशे के फोकस में आओगे उतनी जादा आपकी फो आपके जो दाड़े हैं जो दांत हैं उसको अच्छे से दिखवाए कि कितनी टोपिया काते थे आप ठीक है तो कितने किड़े लगे हैं वहाँ पे तो तब आपको बता पाएगा वह अच्छे से ठीक है ना तो दिस इस अगें विच टाइप आफ मिरर कंके मिरर समय लग रहा ह इस दाट सिंपल फिजिक्स हर जगा मैंने बोला था मैं तो आपको साइंटिस्ट बना दूँगा I will I will make you question everything ठीक ना ओके अब यह फोटो देखो एक बंद बच्चा यहां पर खड़ा है और उसकी बहन आगे को खड़ी है यह मिरर कौन सा देखो इस तरह का मिरर है देखो तो यह कौन सा मिरर होगा कंकेव ड़न अवर्यबड़ी गॉट्ट इस समयरे ओ अब ध्यान से देखो इसका भाई और इसकी बहन जो बहन की जो सीधी मन रही है भाई की इमेज उ्लटी मन रही है आट कि बहन इसकी जो मिरर के focus के अंदर है समय रहो समय रहो बहन जो है उसके focus के अंदर है उसके कारण उसका प्रति भिंप सीधा दिखाई देगा वर्चुल दिखाई देगा एरेक्ट दिखाई देगा और bigger than that of object लग गया समझ अभी हम second case पर आएंगे भाई के वाले case पर आएंगे पहला पहला के समझ लग गया application कर ली यह सारी इसके application कर ली याद चलिए आगे second case आता है हमारे पास इसको याद नहीं करना है यह सिर्फ आपको application बता रहा हूं मैं ठीक है second हमने बोला था यहां तो पी और एफ के बीच में होगा second case क्या होगा जो focus पे object रखोगे तो क्या होगा ठीक है हमने दिखा कि जब हम focus पे object रख रहे हैं तो उसकी image का बन रही है infinity पे इंफिल्टी में लग पैरलल होती जा रही है लाइट है जैसे यह टकरा के लाइट जो है वो पैरलल होती जा रही है done ओके यह पैरलल होती जा रही है image कैसे बढ़ेगी real and inverted and highly magnified or high and large ठीक है इसका क्या मतलब है बेटा इसका मतलब यह है कि यह देखो अगर हमने एक बलब रख दिया focus पे हमने बलब on कर दिया यहां पे कौन सा surface है अबने गाड़ी का वो देखा गाड़ी के यस गाड़ी का वो देखा आगे वाला जो हैड़ लाइट होती है ठीक है न उसमें यह वाला शीशा नहीं दिखा आहता कभी आपने लगा यह बलब लगा और यह से आपको बहुत ज़्यादा मतलब अगर लाइट नहां भी होएगी वहां पर बाइक में भी यह होता है बिल्कुल सही बात है बिल्कुल अंकिता तो वहां पर क्या होगा कि लाइट आपकी दूर तक आपको दिखाई देगी ठीक है नहीं तो अगर आप बलम जगाओगे तो थोड़ा सा जादा वो उसके बाद स्कैटर हो जाता है तब यह स्कैटर कम हो इसको इसके लिए वह पैरलल बीम ऑफ लाइट रेस पे रहे तो क्या हम यूज करते हैं हम यूज करते हैं कंके मिरर अब यह एप्लिकेशन समय लग रहे है आपको जो मैं समचाने की कोशिश कर हो लाइडरे पर लेल हो जाएगी ठीक है कि लॉगे यह हर जगाप हर जगा बिलकुल यह यवह यूज था ठीक है तो क he is use कंकेव रिफ्लेक्टर ठीक है जी ओके लेट मी रिमोव टांकि आप इसकी स्क्रीन शॉट ले लो और अपने नोर्स बनाओ अब नोर्स पता चल गया किस तरह से बनाने अब यह डाइग्राम मत पनाने ब्याट जाना बट बेसिकली मैं आपको बता रहा हूंगी यह चीजे या जाएगी इसका एक ही केस है जहां पर इसकी इमेज बड़ी दिखाई देती है वो है जब आपका फोकस के अंदर कोई अबजेक्ट होगा तो उसकी इमेज जो बड़ी दिखाई देगी रियल दिखाई देगी और इरेक्ट दिखाई दिखाई और मैगनिफाइड दिखाई बाकि सारे cases में यह image कौन सी मनाता है, real image मनाता है हमेशा, ठीक है, और क्या मनाता है, image आएगी inverted और larger than that of the object, अब यह मैंने आपको already slide दिखाई है, याद रखना, याद करो, मैंने, focus है ने, यह वाला focus यहाँ पर है, focus के और किसके बीच में रखी है, ध्यान से रखो, ध्यान से talking about this, focus और center of curvature के बीच में, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर क्या रख दिया, यह यह वाली में जो पने आपको पहले दिखाई थी, याद है, यह देखो, यह focus है, और यह center of curvature है, स्पोस, तो इसके बीच में क्या बड़ा object हमारा, ठीक है, तो इसकी photo क्या बन रही है, real बन रही ह है, समय लगी, और क्या बन रही है, enlarged बन रही है, लंबी बन रही है, धिर्या आपको लंबा बनता हुगा है, change, inverted 123, very good, लंबी मन रही है, मतलब, you're, तो नहीं हम बोलेंगे, inverted बन रही है, very good, ठीक है, और enlarged बन रही है, समर्यो, तो this is again a concave mirror, मैंने आपको बताया था, जब यह reflect होता है, तो light image आपकी ऐसी बनती है, done, इसकी example आपको मिलगी, अब हम चलते हैं, let me start, जो next case है हमारा, उसमें क्या है, center of curvature, जब हम center of curvature पे रखेंग कोई भी object को, उसकी image हमेशा उल्टी बनेगी, उतने size की ही होगी, जितने size का object है, ठीक है, पांच case करवा रहा हूं, यह याद रखना, image is inverted, and same size as that of the object, यह लग गी समझ, बहुत बढ़ी है बैटा, सुने, बहुत बढ़ी है, बैटा, आप को याद, जिस तरह से तरीके से याद रख सकते हो, मेरे को याद रखने से मतलब है, मेरे को ये मतलब नहीं, आप कैसे याद रखते हो, ठीक है, yes, good, अच्छी बाता सोने, डाइग्राम बना के अच्छे रखो या इसका फोटो लेकर रखो उसको अपनी कोपी में डाल लो जैसे भी मज़ा करना आप कर सकते हो ठीक है एक लास्ट केस मारे पास जो बचा है वो कहां गया लेट मी शो यू यू आ बैंद ऑब्जेक्ट इस ब्योंड दा सेंटर अफ दकर वेच्ट जब सेंटर ऑफ कर वेच्चर से भी दूर जाएगा ऑब्जेक्ट यह तो मैंने आपको बिता दिया ना यह अब्जेक्ट अट इंफिनिटी है चलो ऐसी देख लो जब सेंटर ऑफ अब्जेक्ट बहुत जाला दूर चले जाएगा सेंटर ऑफ कर वेच्चर से तो कौन सी इमेज बनेगी इमेज कहां बनेगी इमेज विल भी फॉंड बट्वीन फोकस एंड़ सेंटर मेशा रियल एंड इंवर्ट होगी एंड स्मालर द क्पढ़र जया दिखाई देगी छोटी दिखाई देगी ठीच है डिमिश्च दिखाई देगी चोटी दिखाई देगी और दूर कर दोगे तो चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-अ-ब धिए दिकां एम ज Pokémon आपको इसी चीजए अधो आप स्वी आप से ocur ह होता जह इसका बाई था यह कहां पर खड़ा होगा ध्यान से देखो इसकी image inverted ben रही है ध्यान से याद रखो द्यान से इसकी image inverted moady तो मतलब कहां पे हो सकता है क्या focus के अंदर होगा नहीं समयें focus के अंदर है तो इसकी सिर्फ बहन है ठीक है यह बंदा इन्वर्टेड इमेज बन रही है और इन्वर्टेड इमेज भी बड़ी बन रही है याद रखो इन्वर्टेड इमेज बड़ी बन रही है इसकी बंदेगी इन्वर्टेड इमेज जो है वो बड़ी बनती है ठीक है कहां बनती है इन्वर्टेड इमेज बड़ी अगर सेंटर ऑफ कर वेचर सोरी इसकी बात करों सी एंड एफ और सी पर अगर मैं सी के आइए दुक्रिये वाले था इन्वर्टर एंड डियल इमेज ठीके ना तो अगर मैं बात करता हूं यह सेंटर लार्जर देंड आउजेक्ट वैरी गुड जिसने भी यह आइसर दिया बहुत पढ़िया बेटा अगर हम c और f के बीच में रखते हैं center of curvature और देखो उसकी image उल्टी कहां गया एक मनट यहां पर क्या यह बच्चा जो है यह वड़ा लड़का है इसकी कहां पर खड़ा होगा center of curvature और focus के बीच में ठीक है क्योंकि इतना बड़ा इमर क्या है वह हमारा mirror है एक उसका चोटा सा पाट है तो इसका center of curvature कहीं यहां पर होगा और focus इसका suppose यहां तक है focus और center of center यह focus हो गया और यह center of curvature हो गया इसके बीच में जब भी पड़ा होगा तो यह इसकी image हमेशा उल्टी दिखाई देगी और object से ज़्यादा बड़ा आपको ना दिखाई देगा ठीक है और द्यान से देखो अम इसके जैसे picture में देख नहीं पा रहे हैं पर इसके पीछे कुछ टेबल टूबल भी पड़े आओ दूर तक यह दर्वाजा भी दिख रहा है आपको ठीक है तो इसकी image क्या है जितना जितना पीछे जाते हूं उत अब लास्ट छेमा केस आप देख लो एक बार जिसमें मैंने बोला अगर image infinity से आ रही इनफिनिटी का मतलब सक्षिए अगर अगर sunlight आ रही है sunlight काफी दूर आ रही है उसका हम डिस्टेंस नहीं लिखेंगे तो हमने कहा दिया उसको infinity से कोई भी light ray आ रही है तो अगर हम उसको फोकस करेंगे तो वहां से पैरलल लेरी आएगे हमेशा यह याद रखो जहां से आप जितनी दूर अबजक्त लेके जाओगे वहां से आपने मानना है कि पैरलल ले आ रही है यह सब्टन कन्वेंशन होती है तो आपने क्या करना है बैना इस अब्जेक्ट इस इन्फिनिटी अब्जेक्ट इमेज इस फॉंड एड एड दी फोकस जोहां पे कहां पे बनेगी इमेज आप फोकस पे बनेगी इमेज ठीक है रियल और उल्टी बढ़ेगी इन्वर्टड बनेगी सब्समालर दैन दैट ऑफ दी ऑब्जेक्ट हाइली डिमिलिश बहुत छूटी बनेगी इस सब का यूग आप कहां करते हो यहां में सबके घर में लगा उता देश नहीं है विटा आज तो नहीं है मेरे ख्याल से बट और होई की शायद साम को होई की शर्सायद की जैसे होगी कोई क्लास आई विल लेट यू नो ठीक है अभी के लिए यह पढ़ लो शायर इसके बाद आपकी मैट की और साइंस की क्लासिस अलग से लगने शुरू हो जाएं ठीक है उन पे भी आपने अच्छा सा कंसेंट्रेट करना है आपकी इंग्लेश इंप्रोव कोने चाहिए ताकि आपकी होलसम डिवलमेंट हो ठीक है तो यह देखा होगा आपने डिश लगी होती है अरे बेटा जोगरफी लगा देते हैं आप रेनू मैम से पूछो की जोगरफी किसने करवानी है अगर वो बुलेंगे तो मैं करवा दूँगा नहीं तो उनके पास और टीचर है तो वो करवा देंगे ठीक है ना अलग से वो आप मेरे को मैम से बलवाना पड़ेगा आप वो भी ले सकते हैं ठीक है तो बहुत सारे टीचर से हमारे पास उसकी टैंशन मतलो जोगरफी भी शुरू हो जाएगा अप इतना तो कॉप आप करो ठीक है ओके तो यह एक जो डॉक्ट्टर होते कई जो एंटी स्पेशलिस्ट होते हैं ठीक है वो क्या करते हैं ये वाला श सब्सक्राइब यहां पर रखते हैं ठीक है है जगजीत को वेटा मैं क्या क्या करवाओंगा है विल्ट्राइब मैं करता हूं प्राइब देखता हूं मेरे पास बनी पड़ी है प्रेसेंटेशन बनी पड़ी है मेरे पास मैंने क्राई भी होएगी जो पराने बच्चे हैं म मैंने एक lecture पूरा करवा है, let me share with the, पहले आप वीडियो देख लो, वो है मेरे पास, आथ देखी जाएगा वो भी, मेरे पास वीडियो है, एक बात देख लो, वो मैंने बनाई थी, फिजियो, फिजियोग्रफी ऑफ इंडिया पे है, ठीक है ना, बहुत अच्छी वीडियो हैं, ओके, दा इमेज यू सी फ्रॉम दा मिरर इस आइदर रियल इंवर्टेड और अप्राइट, ठीक है, आप देखोगे, तो उसकी जो इमेज आएगी, वो रियल इंवर्टेड आएगी, और वर्च्वल अप्राइट आएगी, यह दो ही बन जाती हैं, इमेज, यह केस हमें पता है, यह कब होने की, जब फोकस के अंदर वाली इमेज होईगी, तब यह बनेगा, इमेर, ठीक है न, ओके, यहाँ पर कौन सी इमेज लगे हैं, हिस्ट्री भी बढ़ा दूँ मैं, अरे बेटा, हिस्ट्री तो मेरा वैसे सब्जेक्ट है, मैंने एक प्रेजेंटेशन बनाई है, मैंने बनाई थी, मैंने बनाई थी, मेडीवियल इंडिया की, ठीक है, आई विल शेर विद यू, ठीक है, कोई बात नहीं बेटा, कई बार होता है, ऐसे है, टैंचर मतलो, वी विल डिसक्स विद रही है, अब यह देखो, यहां पर कौन सा इमेज बन रही है, खुद बताओ मेरे को, वाट काइंड अफ इमेज विल स्वार्मिंगेट हेर, बलक को मैं कहां पर रखूंगा, इसको देख लेक बार पर रखता है, यस फोकस पर रखूँगा, तो यह लाइट पैरलल जाएगी, यहां पर तकरागे, की मिरे से टकराके, लाइट पैरलल हो जाएगी, यही तो आपको चाहिए, तकि लाइट बिखरे कब स्कैटर कम हो ठीक है ना हम फोकस पे रखते हैं तो इस इस वाट काइंड ऑफ मिरर जो अंदर लगा होता है है लाइट लिए कनिखेव मिरर शेड़ी में जब कोई बंदा क्या हो किसी ने दिख गया कोई शड़ी में शेड़ी में बताओ शुबम तुम गए होगे वेटा या स संकेत किया होगा संकेत इस दियर कि चला गया संकेत तुम भी एगया श्विड़ी में बड़ी मानने था यार तमारे उधर तो अच्छा इंदर जीत को तो वहां पर जो लंगर हाल है वहां पर जो खाना बनाना बनाया जाता है ना बिसीकली वह एक एक एव रिफ्लेक्टर पनाए जता है बहुत बड़े-बड़े Contrave Reflector होते हैं तो Contrave का मतलब है यहां से Sunlight आ रही है देखो ठीक है यहां से Sunlight focus पे रखोगे यहां पर खाना रखोगे यहां पर focus तो सारी की सारी light concentrate होके यहां पर जाएगी तो यहां पर यहां पर लकड़िए पर रिश्लेक्ट होता है चले आघे बटा ओके डन और उसी तरह से अगर हम यह वाला देखें मिरर इस इस मिराइज अगें विच टाइप अफ मिरर कंगी मिरर ठीक है अद लास्ट लास्ट इस दिस शेविंग मेर ठीक न यह भी सारा कुछ सेम अधा ठीक है है we have done all this is slide को आप एक बार copy screenshot लेके रख लो ठीक है mostly मैंने आपको करवा दिया गया जो नहीं समझ होगा you can discuss with me ठीक है इसकी screenshot ले ठीक है done तो कल से हम स्टार्ड करेंगे convex convex भी अबर मैं कहते हो तो करा दूं तो मिनट लगेंगे हो ठीक है तो कन्वेक्स में हमारे पास एक ही image बनती है वो बनती है हमेशा वर्चुल image बनेगी ठीक है ठीक है और दूसरी छूटी image बनेगी वर्चुल एंड स्मॉल यह यादर को वर्चुल और erect और magnified image कहां बनेगी concave mirror में ठीक है erect and magnified वो image बनेगी जब आप focus के अंदर कोई भी object रखते हो तब ठीक है जी are you understanding my point ठीक है तो जब भी image बनेगी जब सीधी बन रही है देखो यहाँ इमेज क्या बन रही है सीधी और जब मैं यहाँ पर image बना रहा हूं यह देखो चमच पर यही image बन रही है यह दियान से देखो कौन सी surface पर हुआ है जो बाहर वाला हिसा होता है ठीक है यह जो बाहर वाला इस सह होता है यहां पर सीधी image मन कऱी और यही image की अगर मैं convex में लेकर जाओंगा तो क्या ब 시报 को दो कंगेगे त Phoenix स्राइब इसिस कंगे मिरे बाहर वाला इसका इमेज अब वही जो हमने शीशा वाला देखा था शीशे वाला एक्जामपल जब हम कन्वेक्स मिरर में वही रखेंगे क्या कहते है माचिस की तीली को अब यह अपने साइस से छोटी दिखाई देगी ठीक है जी साइस से छोटी दिखाई देगी और इसका यूज हम कहां करते हैं यह देखो यह साइड व्यू मिरर जिसको बोलते हैं रियर व्यू मिरर ठीक है जी इसमें क्यों देखते है क्योंकि हमारा फिल्ड ऑफ व्यू बहुत बड़ जाता है ठीक है कन्वेक्स मिरर से यह देखो अग मैं एक यूज़ करता हूँ इसी को कर दिया कर दो के बाहर की तरफ को ठीक है तो वह साइट ऑफ यूज़ इतना बढ़ जाता आप ठीक है समझे रहो सिर्फ आपको एक गाड़ी नहीं दखाए देगी दस गाड़ी दखाए देगी जो आस-पास में घूमरी नहीं ठीक है जी तो पार्किंग में आप इसका जाला यूज़ करते हो कि पार्क में आपको पड़ा चलना चाहिए कि चार पांच गाड़ी ना लगी हो तो कहां पे पार्किंग करूं का मैं उसके साब से और पीछे का रियर व्यू देखने में आपको यह चीज़ है अब समय लग गया इस इ यह बाहर को निकला हुआता है उसको नाम होता है कन वेक्स मिर ठीक है जी तो यह यहां पर लगाय जाते है तांगी आपको दूर तक व्यू दिखे उसको कि आगे से गाड़ी आ रही है तो मेरे को स्लू हो जाना चाहिए ठीक है डन लास्ट अन नॉट दा लीस्ट यह भी य यह अ यह है यह तो सीधा है और यह तो तो सीधा हमेदगा है कि था यह से अपने आप कि शायाट अपने आप में यह दिस वान वंदशिस कं के व दिस कंव कन ल aumentar तो आपको शीष 만들어 कर लुस्क्राफ तो इस तरह से तब कर था जब पक्षो एस तरह से हाँ नॉट नाइस ऐस किसा आप से भी आप पता लगा सकते हों ठीक है जी डन ओके सो लास्ट स्लाइड ऑफ्टर टुडे ठीक है इसके बाद हम बंद कर देंगे और डिस्टिंग्विश बट्वीन प्लेन मिरर कंगेफ मिरर एंड कंवेक्स मिरर विदाउट टेचिंग तैम कैसे आप डिफ्रेंशि इमेज आउफ दा सेम साइज ये तो आपको बदा चल जाएगा प्लेन मिरर जितनी मर्जी दूर या पास रखो इमेज का साइज वैसे वैसे ही चेंज होगा ठीक है ओके तो इमेज क्या होईगी नॉर्मल उतनी ही दिखेगी इमेज का साइज बड़ा या कम नहीं होता प्ल इमेज होएगी virtual erect and magnified याद है हमने पहला क्यास किया था ठीक है और जितना जब आप convex mirror में रखोगे तो उसी एंगल पे वह diminished छोटी size की image बनाएगा ठीक है यह देखो इन में से बड़ी image को नहीं यह देखो यह वाड़ी image है यह छोटी इमेज है तो यह convex mirror है यह Concave mirror है और हमेशा convex image है जो वह है उल्टी image बनाता ही नहीं है हमारे पास यह मेशा कौन बनाता है यह चीज़ बनाता है Concave mirror है done okay so we have done इसकी slide लेके रख लो ठीक है yes इसकी slide लेके रख लो और today we have finished this यह सारा कर लिया हमने tomorrow we'll start with reflection reflection क्या होती है क्या message आया बिटा यह reflection पढ़ेंगे हम ठीक है जी okay we will do what यह क्यूं होती है किस angle में होती है फिर हम उसकी examples पढ़ेंगे reflection की क्या होती है कहां कहां पर हम उसको use करते हैं खीक है cable क्या होती है fiber octaves क्या होती है total internal reflection क्या होती है अरे इतना बड़ा message कुल्छन कुमार ची अरे कोई बात में कुल्छन कुमार की क्या message आया बिटा result मैंने देख लेता हूं अभी क्या है ठीक है सारी screenshot ले लिए अगरो बिटा उसी टाइम पे लट में शू यू यू स्क्रीन शॉट्स कहां से बड़े थे आजम यहां से ठीक है यह वाली ले लो साह करने दो टाइम टेबल बेटा आप मैंक से मांको ठीक है ठीक है यो तिक यह रजल भिए यो परसपनल मैसेज मेरे को गुरूप में शेर करना नहीं मेरे परसलिल मैसेच मेरे थे क्या जाना मेसेज आए ठीक है जूतिक है लगी समझ बेटा तो यह स्क्रीन शोट लेते जाओ अभी साथ साथ में लिल्ला करो ठीक है लेट मी क्लियर इट है सारे सिकोर रोईत कुमार तो डू शेर इंदा ग्रुप बोथ वन येर ग्रुप में और थ्री येर ग्रुप में शेर कर लिया करो पेटा ठीक है तो बेटा टेस्ट आपने क्यूं नहीं दिया ये तो आपके उपर है ना अब इसका में को क्या पता आपने क्यूं नहीं टेस्ट दिया ठीक है जब भी होगी बेटा आइव तो आपकी पॉलिटी की होईगी क्लास जो नेक्स्ट होईगी ठीक है ओके थैंक्यू बटा थैंक्स अलोट ले लो सारी एक और स्क्रीन शोट अगर लेने है तो बाकी है बाकी बच्चों के पास ग्रूप में है यू कन टेक इट ओबर फॉंट है ओके थैंक्यू थैंक्यू दूआ है तो ऑगरे बड़ां के も खास, वो सा घॉत है यू था, प्लफजर रूारी जड़ को अगर पक बड़着गक्ता च्etenापक्री एक भाल बाक्चों का 5 हो और मौ़दर कर अप है लोग बग्लपभर.